कि मैं यहाँ सिर्फ manoj tiwari सर के लिए हूँ, मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, शुरू से हम बहुत साथ रहे हैं।
अपने ठुमकों से पूरे हरियाणा के दिल पर राज करने वाली सपना चौधरी जल्द ही BJP का दामन थाम सकती हैं। सपना चौधरी को लेकर चल रही तमाम अटकलों के बीच खुद दिल्ली BJP के अध्यक्ष manoj tiwari ने इस खबर पर मोहर लगाई है। एक निजी चैनल से बात करते हुए manoj tiwari ने कहा कि हरियाणवी डांसर सपना चौधरी जल्द ही BJP में शामिल होंगी। हालांकि अभी तक ये साफ नहीं हो पाया है कि अगर सपना चौधरी BJP में शामिल होती हैं तो फिर उन्हें किस लोकसभा सीट से टिकट दिया जाएगा। आपको बता दें कि manoj tiwari उत्तर पूर्वी दिल्ली से चुनाव लड़ रहे हैं। सपना चौधरी ने उनके साथ मिलकर एक रोड शो भी किया था। हालांकि तब सपना चौधरी ने इस तरह की संभावना से इनकार किया था और कहा था कि वो तो सिर्फ अपने अच्छे दोस्त का साथ देने आई हैं।
कि मैं यहाँ सिर्फ manoj tiwari सर के लिए हूँ, मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, शुरू से हम बहुत साथ रहे हैं, बहुत टाइम स्पेंड किया एक दूसरे के साथ और बहुत अच्छे से मैं जानती हूँ उन्हें, बहुत अच्छे इंसान हैं और एक इंसानियत के तौर पे मैं यहाँ।
हालांकि ये पहली बार नहीं है जब सपना चौधरी के राजनीति में आने की अटकलों को बढ़ावा मिला हो। इससे पहले सपना congress के संपर्क में भी रही थी। सपना चौधरी की एक तस्वीर congress महासचिव प्रियंका गांधी के साथ भी वायरल हुई थी, जिसके बाद दावा किया गया था कि उन्होंने congress पार्टी ज्वाइन कर ली है। लेकिन सपना चौधरी ने इससे साफ इनकार कर दिया था और दावा किया था कि प्रियंका के साथ जो उनकी तस्वीर वायरल हो रही है वो काफी पुरानी है।
देखिए, नहीं नहीं, गुमराह की बात नहीं है। आ, मैं प्रियंका जी से काफ़ी बार मिली हूँ और वो बहुत अच्छी हैं। यहाँ ये मकसद नहीं है कि कोई मुझे गुमराह कर रहा है या कुछ, बस वही बात है कि छोटा सा मुद्दा उसको बहुत बड़ा दिया गया है।
आपको ज्वाइन कराने वाले कौन थे जो फोटोज में दिख रहे हैं, जो पर्ची जिन्होंने कटवाई है मेंबरशिप की, वो कौन है?
और दूसरा दूसरा सवाल ये, प्रियंका के साथ वाली तस्वीर पुरानी है आपकी? प्रियंका के साथ वाली तस्वीर पुरानी है?
हाँ हाँ, प्रियंका के साथ वाली तस्वीर भी पुरानी है, कल वाली तस्वीर भी पुरानी है, सारी तस्वीरें पुरानी है। मेरे को पता ही नहीं लग रहा आप कहाँ से निकाल के ला रहे हैं, मुझे नहीं समझ में आ रहा। पर सबसे बड़ी बात जो है, जहां आप कंफ्यूज हो कि मैंने कोई भी पार्टी ज्वाइन नहीं की है।
सपना आपके सपना सपना आपके हाथ में एक पर्ची है जो कि congress की दिख रही है, वो पर्ची कब की, फोटो कब की
क्या आप BJP में जाने वाली हैं क्या?
सर, मैं इतनी पढ़ी लिखी नहीं हूँ जो मैं आपको बता सकूं कि वो पर्ची किस चीज़ की है किस चीज़ की नहीं है।
है? और
आपने उस पर्ची में मेरा नाम देखा नहीं देखा ना, तो बस फिर आप इस तरीके से मुझे पॉइंट आउट नहीं कर सकते हैं।
आप BJP.
एक मिनट सुनिए, बोलो
एक मिनट एक मिनट एक मिनट।
मैं मैं हर किसी से मिलती हूँ, मेरे लिए सारी पार्टी बराबर है। मैं हर पार्टी से मिलती हूँ, मैं BJP से भी मिलती हूँ, मैं congress वालों से भी मिलती हूँ, मैं अखिलेश की पार्टी से भी मिलती हूँ, मैं आम आदमी पार्टी से भी मिलती हूँ। मेरी कोई जात नहीं है, कोई रिलीजन नहीं है। I am artist, मैं एक कलाकार थी, कलाकार हूँ और कलाकार रहूँगी। और मीडिया से मैंने हर बार यही बोला है कि मैं पॉलिटिक्स ज्वाइन नहीं कर रही हूँ। जब मैं पॉलिटिक्स ज्वाइन करूँगी तो इसी तरीके से मैं आप लोगों को इतने ही प्यार से आके बताऊंगी जिस तरीके से आज मैंने आपको क्लियरफाई कर।
तो सपना, ये तस्वीर किसने?
सपना चौधरी के इस बयान के थोड़ी देर बाद ही एक तस्वीर फिर से social media में वायरल हुई, जिसमें वो manoj tiwari के साथ दिखाई दी, जिसके बाद से ही उनके BJP में शामिल होने की खबरें तेज होने लगी। आपको बता दें कि सपना चौधरी स्टेज परफॉर्मर हैं और वो बिग बॉस ग्यारह का हिस्सा भी रह चुकी हैं। हिंदी भाषी क्षेत्र में बड़ी संख्या में उनकी फैन फॉलोइंग है। सपना चौधरी अगर BJP में शामिल होंगी तो उसे उनकी लोकप्रियता का फायदा मिल सकता है।